नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों से वादा किया था कि आज आपको बीआरओ के फॉर्म की वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा, तो स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉर्म फिल करना है इस पूरी वीडियो में आपको पता चल जाएगा जब आप अंत तक देखेंगे। कैसे पहुंचाना है, कहां पहुंचाना है, कौन कौन सी चीज़ें आपकी लगेगी, सब कुछ मैंने बताया है। एक चीज़ मैंने एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको वीडियो में बताई है, ये एक्नॉलेजमेंट स्लिप अंत में, ठीक है, कैसे करना है इसका यूज़ वो आपको वीडियो में मिल जाएगा। लेकिन इस स्लिप का मैं बता दूं, ये स्लिप ना आप लोगों को पोस्ट ऑफिस से ही मिलेगी। आप ऐसा कोई पोस्ट ऑफिस नहीं होगा, वो बहुत ही घटिया पोस्ट ऑफिस होगा जिसके पास ये चीज़ अवेलेबल ना हो, ठीक है। तो आप पोस्ट ऑफिस जाएंगे, उनसे एक्नॉलेजमेंट स्लिप मांगेंगे, क्या डालना है इसमें, कैसे डालना है वो मैंने वीडियो में बता दिया आपको, ठीक है। आप जाएंगे मांगेंगे, इन केस उनके पास अवेलेबल नहीं होती तो आप जो है यहाँ पर इंटरनेट से निकाल लेंगे, ये स्लिप इंटरनेट वाली भी आपकी काम करेगी। तो टेंशन लेने की इस चीज़ में ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। बाकी बीआरओ का स्टडी मटेरियल Vehicle Mechanic का मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, और बाकी जो अदर पोस्ट से फिल करेंगे उनके लिए जीके वाला कंटेंट डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बाकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप वीडियो देखिए। मुझे, मैं जानता हूँ बहुत बच्चे वेट कर रहे थे यार कि मैं आपका फॉर्म की वीडियो लेकर आऊँगा, बहुत बच्चे रिलाई करते हैं मेरे ऊपर, सो सोचा मैंने कि जो है उनके लिए लाने पड़ेगी यार, समय लगा लेकिन प्रॉपर तरीके से लेकर आ जाओ। ध्यान रखना तेरह फरवरी, एक और बार बोल रहा हूँ, तेरह फरवरी से पहले पहले डिपार्टमेंट में फॉर्म पहुंच जाना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि बारह को पहुंचा रहे हैं या ग्यारह को पहुंचा रहे हैं, आपको दो से चार दिन में इस फॉर्म को फिल करना है। आप किसी भी काम में व्यस्त हो, एक हफ्ता ले लो और डिपार्टमेंट में पहुंचा देना है, क्योंकि रजिस्टर्ड पोस्ट से पहुंचाना है तो टाइम लग जाता है रजिस्टर्ड पोस्ट से पहुंचाने में आप लोगों का फॉर्म। बाकी मैं दोबारा से बोल रहा हूं, जो बच्चे पेंटर के हैं, Mason के हैं, मैंने Vehicle Mechanic की पोस्ट आप लोगों को दिखाई है कैसे फॉर्म फिल करना है, लेकिन जो अदर कैटेगरी के बच्चे हैं प्लीज़ वीडियो को पूरा देखो, आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। मेरा मकसद आईटीआई की जो है आप लोगों को पोस्ट को फिल करवाना था, तो मैंने वो अपनी साइड से करवा दिया है। बाकी चले फॉर्म की ओर बढ़ते हैं और आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताते हैं।
तो हम लोग जो है आप लोगों के लिए फॉर्म पर आ चुके हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को इसमें बता दूं कि मैं इस पोस्ट के लिए आप लोगों को फॉर्म फिल करके बता रहा हूं। मैं इस फॉर्म इस पोस्ट के लिए बताऊंगा तो हर कैटेगरी का आईटीआई वाला बच्चा जिसमें उसकी पोस्ट अवेलेबल है, जैसे Mason हो गया या आप लोगों का पेंटर हो गया, वो भी इजीली अप्लाई कर पाएंगे। टेंथ वाले बच्चे भी इजीली अप्लाई कर पाएंगे। सो मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताऊंगा किस तरीके से आप लोगों को आईटीआई बेस पर फॉर्म को फिल करना है। मैंने यहाँ पर Vehicle Mechanic की पोस्ट आप लोगों के लिए चुनी है, आप लोग देख सकते हैं। तो सबसे पहले ये ऊपर वाले कॉलम पे आपको कुछ नहीं करना, इसे ऐसे ही छोड़ देना है, इस पर कुछ आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। ये चार नंबर मैंने कहाँ से डाला है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर, चार नंबर पे आपकी पोस्ट है Vehicle Mechanic की, आप चार नंबर जो है इस कॉलम में डालेंगे। यहाँ पर अगर पाँचवें नंबर से फिल कर रहे हैं तो पाँच डालेंगे, छः के फिल कर रहे हैं तो छः डालेंगे, सात का सात डालेंगे, आठ का आठ डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इतना काम हो गया। उसके बाद फ़ोटो आप लोगों को लगानी है। फ़ोटो में आप लोग ध्यान रखना, जो सिग्नेचर करेंगे आधा आपका बाहर होना चाहिए और आधा आप लोगों का फ़ोटो पे होना चाहिए। यहाँ पर मैं फॉर्म जो है जनरल कैटेगरी से फिल कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पर यूआर पे टिक कर दिया।
उसके बाद ये वेटेज का फंडा आप लोग समझ लें। वेटेज में क्या है कि आप लोगों को यहाँ पर ये जो परसेंट मैंने डाला है ना, यहाँ पर हाईएस्ट क्वालिफिकेशन हमारी आईटीआई थी, तो मैंने आईटीआई की परसेंटेज यहाँ पे डाली है, टेंथ की नहीं डाली है। जो बच्चे टेंथ से फॉर्म फिल करेंगे, जिनकी ट्रेड अवेलेबल नहीं है यहाँ पर, वो टेंथ की क्वालिफिकेशन की परसेंटेज यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद ये क्या है, ये मैं आप लोगों को अच्छे तरीके से समझा देता हूँ। आपने देखा होगा जब आप फॉर्म फिल अपने नोटिफिकेशन देखा होगा, उसमें जो है कैटेगरी वाइज चीज़ें आप लोगों को दे रखी थी, ये भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर अगर आप इन कैटेगरी में से किसी में आते हैं तो यहाँ पर आपको वही परसेंटेज की वेटेज डालने पड़ेगी जिसका आप क्लेम ले पाएंगे, ठीक है। इनमें से एक चीज़ डालने पड़ेगी। तो ये क्लेम आपको तभी मिलेगा जब आप यहाँ पे डालोगे और प्रॉपर उसका डॉक्यूमेंट लगाओगे जो भी आप लगा रहे हैं। तो मैंने बहुत बच्चे ये चीज़ें करके नहीं बैठे हैं, तो यहाँ पर मैंने एन ए डाल दिया। आप यहाँ पे ज़ीरो परसेंट भी डाल सकते हैं, इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को जितना मिला के परसेंट बन रहा है वो यहाँ डाल देंगे। तो मिला के हमारा जो है अस्सी परसेंट ही बन रहा था, तो अस्सी परसेंट हमने यहाँ पर डाल दिया। उसके बाद अगर आप बिलोंग करते हैं माइनॉरिटी कम्युनिटी से तो यस करेंगे और डॉक्यूमेंट भी लगाना पड़ेगा, ध्यान रखना उस चीज़ का। अगर नहीं है तो आप नो करके आगे बढ़ जाएंगे। उसके बाद आप इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन यानी ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं, यस करेंगे, उसका डॉक्यूमेंट लगाना पड़ेगा। लेकिन हम नो पे क्लिक कर रहे हैं क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में हमारे चैनल से नो वाले बच्चे जुड़े हुए हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना प्रॉपर नाम लिखना है। नाम अगर आपके मतलब आपका फर्स्ट नेम भी है, लास्ट नेम भी है, तो बीच का कॉलम आप लोग छोड़ देंगे, यहाँ पर नाम डालेंगे अपना फर्स्ट और एक कॉलम छोड़ के आप लोग यहाँ पे अपना सरनेम डाल देंगे। पिताजी का नाम भी उसी तरीके से आप लोगों को यूज़ करना है जैसे मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ जो आपकी टेंथ क्लास के सर्टिफिकेट में डीओबी है उसी के अकॉर्डिंग आपको डीओबी डालने पड़ेगी। यहाँ पे डेट, यहाँ पे मंथ और यहाँ पे ईयर। उसके बाद आपको अपना परमानेंट एड्रेस लिखना पड़ेगा। ये परमानेंट एड्रेस आप लोगों के सामने है, मैंने प्रॉपर अपना डाल दिया, आप अपना डाल देना अकॉर्डिंगली, ठीक है। अगर आपका प्रेजेंट और आपका जो परमानेंट है वो सेम है तो आप दोनों में सेम डाल दोगे, अदरवाइज आपको डिफरेंट डिफरेंट डालना पड़ेगा, वो तो आप पे ही डिपेंड करता है कि आपका किस तरीके का एड्रेस है। उसके बाद आप जानते हैं जो यूआर कैटेगरी के बच्चे और जिनको फीस पे करनी है उनको जो है पचास रुपये की फ़ीस पे करनी पड़ेगी, जो एसबीआई के ऑनलाइन पोर्टल से होगी। उसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसकी एक स्लिप निकलेगी, वो आपको अटैच करके भेजनी है और उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पे डालने पड़ेगी, ठीक है। इन केस अगर आपका जो है आ, कोई फ़ी नहीं लगनी तो आपको इस कॉलम को ब्लैंक छोड़ देना, इसको छूना नहीं है। जो डिटेल्स आपकी उस स्लिप में अवेलेबल होगी वही आपको यहाँ पे डालनी है। बैंक का नाम डाल देंगे, किससे फ़ी पे करवाई है, आपको रेफरेंस नंबर डालना है पेमेंट का, वो स्लिप पे दिख जाएगा। ट्रांजैक्शन डेट आपकी कौन सी थी वो डालनी है और कितने का आपने वहाँ पे चालान कटवाया, पैसे कटवाए, वो आपको डालने हैं।
ये क्या है कि फॉर एग्जांपल आप जो है दो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको दोनों यहाँ पे डालने पड़ेगी, लेकिन इससे कोई मतलब नहीं है, इसको छोड़ दीजिए, इसको छूने की भी ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, वरना फॉर्म में दिक्कत होगी और आपका एडमिट कार्ड आने में भी आगे चल के दिक्कत हो जाएगी। उसके बाद अगर आप इन चीज़ों से बिलोंग करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे यस कर देना और उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंट आपको लगाना पड़ेगा। मैंने हर चीज़ में नो डाल दिया क्योंकि बहुत बच्चे नो कैटेगरी से हमसे बिलोंग करते हैं, तो नो डाल के आगे बढ़ा हूँ। और अगर ये पंद्रहवां नंबर जो है, if yes for above column fifteenth H write one for state level and above, तो इसको भी छोड़ देना है क्योंकि हम जो है नो पे आ गए हैं। बहुत बच्चे इससे बिलोंग नहीं करते इसलिए मैंने इसको टच नहीं किया है। सोलहवां जो नंबर है आप लोग ये देखें, सोलहवें नंबर पे आपको अपनी क्वालिफिकेशन डालनी है। क्वालिफिकेशन जैसे मान लो नेम ऑफ एग्जाम टेंथ डाल दो या मैट्रिकुलेशन डाल दो, दसवीं की डाल रहे हैं। ईयर ऑफ पासिंग आप लोग डालेंगे जो आपका पासिंग का ईयर होता है। बोर्ड आप चूज़ करेंगे, जैसे मैंने सीबीएसई चूज़ कर लिया। अब टेंथ क्लास में आप लोग जानते हैं मल्टीपल सब्जेक्ट्स होते हैं, तो मैंने ऑल डाल के यहाँ पे जो है इसको छोड़ दिया है। मार्क्स कितने में से कितने आए वो डाल दें और आपके कितने में से थे वो आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। और उसके बाद कितनी परसेंटेज बनी वो आपको यहाँ पे डाल के जो है बढ़ जाना है। उसके बाद आईटीआई बेस पे फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आईटीआई की क्वालिफिकेशन डालना जरूरी है, तो हमने यहाँ पे आईटीआई लिखा, उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग डाला, उसके बाद बोर्ड लिखा, एनसीवीटी एससीवीटी जो भी आपका है, क्योंकि दोनों कैटेगरी से फॉर्म फिल कर सकते हैं। मार्क्स ऑब्टेन्ड कितने थे आपके, हज़ार, मैंने हज़ार में से लिया है एज ए एग्जाम्पल, जो भी आपका हो आप उसके अकॉर्डिंग डालना। अस्सी परसेंट बने, अस्सी परसेंट मैंने डाल दिया। अब ये जो सत्रहवां कॉलम है ये आपको भरने की जरूरत नहीं है, जो ड्राइवर वाली पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए ये वाला कॉलम हैवी मोटर व्हीकल का जो है लाइसेंस का भरना पड़ेगा आप लोगों को। उसके बाद हम थर्ड पेज पे आ जाते हैं। यहाँ पर आपको ये नहीं भरना क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस चाहिए, ये नहीं भरना आप लोगों को। यहाँ पर अपना कॉन्टैक्ट नंबर डालना है, ध्यान रखना जिससे आधार कार्ड आप लोगों का लिंक हो, क्योंकि डिपार्टमेंट जब आपका बायोमेट्रिक करेगा सेंटर के टाइम पर या रिजल्ट के टाइम पर, वहाँ पे इसकी जरूरत पड़ेगी। आपका आधार कार्ड वाले नंबर पे ओटीपी आता है जो आधार कार्ड से लिंक होता है। मेल आईडी एकदम करेक्ट डालना, गलत मत डालना। ये चाहे आधार कार्ड से लिंक हो चाहे नहीं लिंक हो उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नंबर लिंक वाला आप लोगों को डालना पड़ेगा। अदरवाइज ये समझो एडमिट कार्ड आप लोगों को आ जाएगा लेकिन बायोमेट्रिक के टाइम पे आपको दिक्कत होगी। उसके बाद प्लेस आप किसी भी गांव से बिलोंग करते हैं जिससे आप फॉर्म फिल कर रहे हैं वो आपको यहाँ पे डालना है जो आपके डॉक्यूमेंट में अवेलेबल हो। उसके बाद डेट आपको वो डालनी है जिस दिन आप फॉर्म को पहुँचा रहे हो। उसके बाद सिग्नेचर आपको प्रॉपरली यहाँ पे रखने हैं और एक उल्टे हाथ का देखो जो मैंने डेमो के लिए उल्टे हाथ का जो है थंब का इंप्रेशन यहाँ पे लगा दिया। तो तीन पेजेस का काम हम लोगों का हो गया। उसके बाद हम आते हैं चौथे पेजेस पे, ठीक है। चौथे पेज पे आए, यहाँ पर आपको फोटो पेस्ट करनी है प्रॉपर तरीके से और वही सिग्नेचर आधे फोटो पे आधे बाहर आपको करने हैं। यहाँ पर अपना नाम लिखना है, कैपिटल में आपको पूरा फॉर्म फिल करना है। यहाँ पे अपने पिताजी का नाम, यहाँ पे प्रॉपर एड्रेस जो भी आपका विलेज, तहसील, स्टेट और जो आपका पोस्ट ऑफिस लगता है, डिस्ट्रिक्ट लगता है, पिन कोड लगता है।
उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को बस ये वाला पार्ट में सिग्नेचर करने और यहाँ पे थंब इंप्रेशन लगाना है, इससे कोई मतलब नहीं है। ये सारी चीज़ें आपकी बाद में प्रोसीड होगी जब आपके आगे के प्रोसेस लिए जाएंगे, जैसे at the time of written test, at the time of physical test, at the time of practical test, at the time of joining service, ठीक है। तो इससे अभी आपका कोई मतलब नहीं है। तो ये हमारे चार पार्ट हो गए हैं, ठीक है। ये हमारा फॉर्म ऑलमोस्ट चार पार्ट का कंप्लीट हो गया है। उसके बाद ये जो है मैंने इसको फिल नहीं किया, लेकिन डेमो के लिए मैंने निकाल लिया था क्योंकि बच्चों को ज़रूरत पड़ती है। बहुत ईजी है इसको फिल करना, कोई डिफिकल्ट टास्क नहीं है। ये शेड्यूल कास्ट वाले बच्चे भर के जो है डिपार्टमेंट में भेजेंगे। और ध्यान रखना, ये तो भेजोगे ही, साथ में जो आपका सर्टिफिकेट है वो भी आपको भेजना पड़ेगा। और किसी भी लैंग्वेज में आपका सर्टिफिकेट है उसको हिंदी या इंग्लिश में आपको कन्वर्ट करके भेजना पड़ेगा, क्योंकि कुछ के गुजराती में रहते हैं, कुछ के मराठी में रहते हैं, कुछ के उड़िया में रहते हैं, तो उसको हिंदी या इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट करके आपको भेजना पड़ेगा। डिपार्टमेंट ने साफ साफ नोटिफिकेशन में ये चीज़ मेंशन कर दी है। तो ये दो पेजेस का है। उसके बाद आप लोग अगर बात भी ओ, ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आप लोगों को ये जो है दो पेज का आप लोगों का जो है एक पेज का आप लोगों का जो है यहाँ पर ये पेज अवेलेबल है, इसको आपको भरना है और ओबीसी का सर्टिफिकेट भी आपको साथ में लगाना पड़ेगा। उसके बाद अगर आप ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं तो ये आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा और ये साथ में लगा के, और जो आपका डॉक्यूमेंट है वो भी आपको लगाना पड़ेगा। ध्यान रखना ओरिजिनल आपको नहीं लगना, ओरिजिनल लगाओगे तो वो आपका दिक्कत हो जाएगी, आपको फोटोकॉपी ही लगानी है, सारी सेल्फ अटेस्टेड जो भी होगी। सेल्फ टेस्ट कैसे होगा वो मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद ये आपका डिसेबिलिटी वाला है, डिसेबिलिटी वाले बच्चे जो फॉर्म फिल करेंगे उनका भी इन्होंने यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। उसके बाद मैं सेल्फ टेस्ट की बात कर लेता हूँ। ये सेल्फ टेस्ट का आपका डॉक्यूमेंट है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे डॉक्यूमेंट बना हुआ है, नीचे आपको सेल्फ टेस्ट सबसे पहले लिखना है, सेल्फ अटेस्टेड, आपको अपना सिग्नेचर करना है और जिस दिन आप फॉर्म भेज रहे हो उस दिन की डेट आपको यहाँ पर डालनी है, ठीक है। सत्रह को भेज रहे हैं सत्रह की डालो, अठारह को भेज रहे हो अठारह की डालो। तो इतना काम हमारा हो गया। जो जो रिलीवेंट डॉक्यूमेंट है आप लोग जानते हैं, आईटीआई के जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स है आईटीआई बेस पे भर रहे हैं तो आपके टेंथ क्लास के जो भी रिलीवेंट डॉक्यूमेंट है वो आपको भेजने पड़ेंगे। मतलब जो भी रिलीवेंट डॉक्यूमेंट है, अब डॉक्यूमेंट पे एक्सप्लेनेशन आई थिंक आप लोगों को सब अवेयर होंगे, इस चीज़ का ध्यान रखना, डॉक्यूमेंट गलत नहीं होना चाहिए। अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके बिना दिक्कत हो जाएगी आप लोगों को। और ध्यान रखना जब आप डॉक्यूमेंट भेजोगे उसके साथ एक छोटा सा एनवलप भी आपको भेजना पड़ेगा अंदर इसी के डाल के, और एक आप लोगों को फ़ोटो भी भेजने पड़ेगी। फ़ोटो के पीछे आप अपना नाम और अपना जो है कोई ऐसी चीज़ लिख देना, डीओबी लिख देना जिससे आपकी आइडेंटिटी हो सके, क्योंकि कभी-कभी फ़ोटो मिसप्लेस हो जाती है तो आपको दिक्कत होती है। यहाँ पर जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल मैं Vehicle Mechanic की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा हूँ या मैकेनिक व्हीकल की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मेरे को लिखना है application for the post of, आप जिस भी पोस्ट के लिए कर रहे हैं, तो मैंने Vehicle Mechanic डाला, फिर मैंने कैटेगरी डाल दी, यूआर से कर रहा हूँ, वेटेज Percentage in essential qualification tenth में इतनी है और आईटीआई में इतनी है। मैंने दोनों इसलिए डाला है क्योंकि दोनों की क्वालिफिकेशन वहाँ पे रिक्वायर्ड है। यहाँ पर आपको वो एड्रेस डाल देना जिस पे फॉर्म को पहुँचाना है। डिपार्टमेंट ने ये एड्रेस आपको नोटिफिकेशन में भी दे रखा है, लेकिन मैंने आपके लिए यहाँ पर लिख दिया, आप देख लेना। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डालना है, पिताजी का नाम लिखना चाहते हो लिख देना, वैसे कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और यहाँ पर जो है अगर नहीं भी लिखोगे तब भी आपका फॉर्म पहुँच जाएगा। रजिस्टर्ड पोस्ट से पहुंचाना ध्यान रखना, आप जाओगे पोस्ट ऑफिस सीधा बोलना कि भैया मेरे को तो रजिस्टर्ड पोस्ट से जो है अपना फॉर्म पहुंचाना है। उसके बाद एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप लोगों के लिए वो है ये, इसे बोलते हैं एक्नॉलेजमेंट। एक्नॉलेजमेंट दो तरीके से होती है, एक पेज आपका ये होता है और एक पेज आपका ये होता है। यहाँ पर दोनों पेज आप फिल करोगे। सबसे पहले ये फिल करोगे आप लोग जहाँ पे आपका जो है फॉर्म पहुँचना है, और एक ये जो है आप लोगों का खुद का एड्रेस होना चाहिए। इसे ढंग से इसी में ही आप लोगों को पेस्ट मार देना है, साथ में स्टेपलर भी लगा देना ताकि कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पर आप लोगों को वो एड्रेस लिख देना जहाँ पे फॉर्म को पहुँचाना है, और यहाँ पर आपको वो एड्रेस लिखना है जहाँ से आप फॉर्म पहुँचा रहे हैं। और ये वाला हिस्सा इसको जो है इससे चिपका होना चाहिए, ध्यान रखना, और ये हटना नहीं चाहिए इतना, इसको तगड़े तरीके से पेस्ट कर देना ताकि आपको जो है यहाँ पर जो भी हो डिपार्टमेंट के पास एक्नॉलेजमेंट भी सही तरीके से पहुंच जाए। चार पांच स्टेपलर लगा देना, और ये नीचे की चीज़ें भी जो है दिखने चाहिए। थोड़ा सा यहाँ से गैप ले लेना इस चीज़ का, और आपको स्पेस मिल जाए इतना कि यहाँ पर आप इजीली इसको पेस्ट कर सकें। तो ये जो है इसका कंप्लीट प्रोसेस था। पोस्ट ऑफिस में जाके आप इजीली रजिस्टर्ड पोस्ट करवा सकते हैं। मैंने अपनी तरफ से अपना कार्य आप लोगों को अच्छे तरीके से करके दे दिया है। ध्यान रखना, एक एनवेलप आप लोगों को जो है डिपार्टमेंट में साथ में छोटा सा डाल देना ताकि एडमिट कार्ड आपका सही तरीके से डिपार्टमेंट पहुंचा दें। मैं जानता हूं इसके एडमिट कार्ड सबके नहीं आते हैं, लेकिन जिसके आएंगे उसी बच्चे के आएंगे जो सही से फॉर्म को फिल करता है, और डिपार्टमेंट फिर शॉर्टलिस्ट करता है आप लोगों को, और आप लोगों को जो है यहाँ पर आ, सही तरीके से एडमिट कार्ड भेजता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को मैंने पूरा प्रोसेस बता दिया है, डॉक्यूमेंट भी मैंने आप लोगों को ऑलमोस्ट बता ही दिए हैं, डिटेल्ड वीडियो मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दी है। बाकी आप देखिए, मेरी तरफ से सब कुछ डन है। कोई समस्या आती है तो कमेंट बॉक्स में आप लोग मेंशन करना, मेरे अकॉर्डिंग मैंने सारा कार्य अच्छे तरीके से आप लोगों को बता दिया है। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच, आप लोग जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करके रखिए। किसी भी प्रकार की समस्या आती है कमेंट बॉक्स आप लोगों के सामने ओपन है, मैं शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आप लोगों का जवाब प्रॉपर तरीके से दे दूंगा। ठीक है, मुझसे जितना हो सकता था मैंने सब कुछ आपको बता दिया। बाकी जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे उसी के अकॉर्डिंग आपको सीरियल नंबर और वो चीज़ें डाल के आगे बढ़ने पड़ेगी। मैंने ट्रेड भी आप लोगों को बता दिया, डिटेल वीडियो जो डिस्क्रिप्शन में दिया उसको सब कुछ आप लोगों को मिल जाएगा। और इसका जो स्टडी मटेरियल है Vehicle Mechanic का वो भी आपको डिस्क्रिप्शन है। बाकी ट्रेड के जो है मैंने जो जनरल अवेयरनेस जीके है वो आपको दे दिया है, वो आपके लिए काम आ जाएगी। बाकी Vehicle Mechanic का तो पूरा कंटेंट डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। Thank you.